हेलो डियर फ्रेंड्स तो स्केल के इस अद्भुत खेल में आपका एक बार फिर से स्वागत है। तो आज जिस टॉपिक के बारे में मैं आप सभी के साथ डिस्कशन करूँगा, वो एक बहुत ही इम्पोर्टेंट टॉपिक है और ये है Circle of Fifths. तो आप क्लियरली देख सकते हैं कि मैंने एक सर्कल ड्रॉ किया हुआ है और कुछ एक notes जो हैं मैंने यहाँ पे मेंशन किए हुए हैं। तो देख के आपको थोड़ा सा शायद अजीब लग रहा होगा, बट जैसे जैसे मैं इसको एक्सप्लेन करता जाऊंगा तो वैसे वैसे आप देखेंगे कि ये टॉपिक जो है बहुत सिंपल टॉपिक है और कोई भी आप में से जिसको एक से पाँच तक गिनती आती है और सारे गामा बजाना आता है वो इस चीज़ को बहुत आसानी से सीख सकता है। तो चलिए Circle of Fifths के बारे में सीखते हैं थोड़ा सा। तो इसमें आपने क्या करना है, सबसे पहले हमने एक सर्कल ड्रॉ कर लिया है और उस सर्कल को हमने 12 इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। अब ये कोई इतना मुश्किल काम तो है नहीं। जो हमारी नॉर्मल घड़ी होती है, वॉल क्लॉक है, उसमें अगर आप देखें तो वो भी एक सर्कल होता है और उसको हम 12 अलग-अलग पार्ट्स में डिवाइड करते हैं। तो उसी तरह से हमने 12 अलग-अलग पार्ट्स में इसको इक्वल पार्ट्स में डिवाइड कर दिया है। 12 पार्ट्स में ही क्यों डिवाइड किया है? क्योंकि एक ऑक्टेव में हमारे पास 12 notes होते हैं। तो हमें पता है कि 7 शुद्ध स्वर हो गए, 4 कोमल हो गए, एक तीव्रा नोट हो गया। तो टोटल हमारे पास 12 notes होंगे। <clears throat> तो उस वजह से हमने इस सर्कल को 12 हिस्सों में, 12 बिल्कुल बराबर के हिस्सों में बांट दिया है। तो इसका अब आप पूछेंगे कि ये सारा रिप्रेजेंट करने का हमें फ़ायदा क्या है। तो देखिए, ये जो Circle of Fifths है, जो गिटार प्लेयर्स हैं उनके लिए बहुत ही एक इंपॉर्टेंट चीज़ है। तो जो गिटार प्लेयर्स हैं वो इसको यूज़ करते हैं मेजर scales और उनके रिलेटिव माइनर्स ढूंढने के लिए। बट मैंने इस चीज़ को रिसर्च किया और जो मैं आपके सामने आज डिस्कशन करूंगा वो होगी स्पेसिफिकली Harmonica प्लेयर्स के लिए। अब ये सेम Circle of Fifths हम Harmonica प्लेयर्स के लिए कै-, कैसे फ़ायदेमंद है या इसका क्या यूज़ है एक Harmonica प्लेयर के लिए, वो चीज़ मैं आपके साथ डिस्कशन करूंगा। तो इसीलिए आप देख पाएंगे कि ये जो Circle of Fifths है, अगर आप इसको सर्च करेंगे, कहीं से ढूंढेंगे, बुक्स में देखेंगे, तो उसके अंदर भी कुछ scales लिखे होते हैं। तो वो चीज़ मैंने यहाँ पे नहीं लिखी, मैंने सिर्फ उतना पार्ट यहाँ पे रिप्रेजेंट किया है जो हम Harmonica प्लेयर्स के लिए इम्पॉर्टेंट है या फ़ायदेमंद है। तो चलिए अब देखते हैं कि इसको कंस्ट्रक्ट कैसे करना है। बहुत ही सिंपल कंस्ट्रक्शन, जैसा कि पहले मैंने बताया था, जब आपने सर्कल को 12 पार्ट्स में डिवाइड कर दिया तो यहाँ पे मैंने बिल्कुल ऊपर जो हमारी घड़ी की 12 वाली पोजीशन होती है तो वहाँ पे मैंने लिख दिया सी नोट।
अब आप ये मान सकते हैं कि मैं सी स्केल हारमोनिका की बात करने जा रहा हूँ, तो इसलिए हमारा जो सबसे इम्पॉर्टेंट नोट है वो है सी। तो क्योंकि मैं जो बात करूँगा वो सी स्केल हारमोनिका के रेफरेंस में ही करूँगा, तो सी को हमने यहाँ पे लिख दिया। अब इसका नाम है Circle of Fifths. फिफ्थ मतलब पाँच। तो हमारी नॉर्मल जो सरगम होती है सा रे गा मा पा, उसका पांचवा नोट होता है पा। और अगर आप इसको क्लासिकल, इंडियन क्लासिकल थ्योरी में भी देखें तो पा का जो नाम है एक्चुअल में वो पंचम ही होता है। तो पंचम का अर्थ है पाँच। तो अभी जब हमने यहाँ पे सी नोट लिख लिया, उसके बाद ये हमने मार्किंग्स लगा ली थी ट्वेल्व इक्वल पार्ट्स वाली। अभी हमने जाना है नेक्स्ट मार्किंग की तरफ। तो पहले मैं बात करता हूँ इसको कंस्ट्रक्ट कैसे करना है, उसके बाद फिर इसका फ़ायदा देखेंगे। तो सी नोट हमने लगा लिया। अब हमने क्या करना है, सी का पंचम देखना है, यानी कि सी का पा देखना है। तो सी से हम बजाना स्टार्ट कर देंगे, सा रे गा मा पा। तो सी का जो पा है वो आ गया आपके पास जी नोट। तो यहाँ पे आपने सिंपली जी लिख देना है। अभी जो कुछ मैंने ये ब्रैकेट में लिखा है उसको आप छोड़ दीजिए, वो हम बाद में देखेंगे। This is a step by step construction. I will show you step by step construction of this Circle of Fifths. तो सिंपली सी के बाद आपने लिख देना है जी। अब जी को हमने सा मान लेना है, सा रे गा मा पा। नेक्स्ट नोट आ गया आपके पास डी, तो डी लिख देना है आपने। अब डी से हमने स्टार्ट करना है, इस डी से स्टार्ट कर लो या इससे कर लो, एक ही बात है। अब डी का पंचम सा रे गा, अभी इसका गा ई के बाद ये बन जाएगा एफ शार्प, सा रे गा मा पा, तो ये ए आ गया। तो डी का जो पंचम है वो ए आ गया। <clears throat> ये मैं जो भी बात कर रहा हूँ ये मेजर स्केल्स की बात कर रहा हूँ। एक चीज़ मैं पहले आपको बता दूँ, और ये मैंने जो लिखा हुआ है W W H W W W H, तो इस चीज़ से आप सभी लोग फेमिलियर होंगे। W stands for whole step, H stands for half step. तो कहीं से भी आपने किसी भी नोट से अगर मेजर स्केल निकालना है तो आपको ये फॉर्मूला लगाना ही पड़ेगा। तो ये मैंने बेसिक वीडियोस बहुत ही सिंपल वे में बनाए भी थे इसके ऊपर, मेजर एंड माइनर स्केल के। तो आप इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में ज़रूर वो लिंक क्लिक करें अगर आपको वो चीज़ समझना है, आपको नहीं पता। तो वो एक वीडियोस की प्लेलिस्ट है जिसमें मैंने बेसिक वीडियोस जो हैं वो बताए हैं। तो पहले उस चीज़ को आप ज़रूर देख लीजिए, क्योंकि जब हमने सारे गामा पा बजाना है तो वो मेजर स्केल से बजाएँगे हम। अब जैसे देखिए ए से अगर मैं स्टार्ट करूं, ए से सा रे, ये हो जाएगा गा इसका, दिस फर्स्ट ब्लैक, सा रे गा मा पा, तो पा जो है वो ई हो जाएगा। अब ई से आप स्टार्ट करेंगे तो पा बन जाएगा उसका बी। तो इसी तरह से आपने जो भी पहले सी से स्टार्ट करके जो पा आएगा वो लिख देना है। उस पा को सा मान के आपने फिर उसका पा ढूंढना है मेजर स्केल का, जी मेजर का, वो डी आ गया आपके पास। फिर आपने डी को सा मान लेना है, डी मेजर स्केल प्ले करके पा देखना है क्या है। तो इस तरह से this is a very very simple construction. बारह के बारह स्वर आप देख सकते हैं, जिसमें कि एक दो तीन चार पाँच छः सात, ये सात तो हैं हमारे शुद्ध स्वर, और ये वाले जो पांच हैं इनके साथ आप देख सकते हैं फ्लैट या शार्प लगा हुआ है। तो ये पांच स्वर जो हैं <clears throat> ये हमारे हैं कोमल और तीव्रा, या इनको मैं वेस्टर्न म्यूजिक की भाषा में बोलूँ फ्लैट्स और शार्प्स। तो इस तरह से आप देखेंगे बी नोट के बाद आपके पास जो notes आना स्टार्ट हो जाएंगे वो फ्लैट या शार्प की टर्म में होंगे। तो G flat is also equal to F sharp. इसी तरह से आपका डी फ्लैट जो है वो सी शार्प हो जाएगा, इसी तरह से ए फ्लैट जो है वो जी शार्प हो जाएगा, एंड लाइक that. तो मैंने इनको फ्लैट्स की टर्म में लिखा है यहाँ पे। तो उसका रीज़न ये है कि जो इसका ये राइट वाला सेमी सर्कल है it represents sharps, और जो लेफ्ट वाला पोर्शन है it represents flats. तो उस वजह से <clears throat> इसको मैंने फ्लैट की नोटेशन में लिख दिया है। तो हालांकि आप शार्प में भी लिख दो, वो कोई इतना इशू नहीं है। बट आप एक चीज़ देख सकते हैं कि इसमें एक पैटर्न बन रहा है, नेचुरल पैटर्न। पैटर्न कैसे? अभी देखिए जी के बाद क्या नोट था, डी। अब आपने जब बी का पंचम बजाया तो वो जी फ्लैट बना, ठीक है जी। तो जी फ्लैट के नेक्स्ट नोट क्या बनेगा, डी फ्लैट। अब डी के बाद ए था तो डी फ्लैट के बाद क्या बनेगा, ए फ्लैट। ए के बाद ई था तो ई फ्लैट, ई फ्लैट के बाद बी, बी फ्लैट। तो ये एक पैटर्न बन जाएगा। तो ये नेचर का दिया हुआ एक पैटर्न है, हमने अपनी तरफ से इसमें कुछ भी ऐड नहीं किया। अभी कंस्ट्रक्ट आपने कर लिया, बारह notes आपने इसके ऊपर रिप्रेजेंट कर लिए। तो अब इसका फ़ायदा क्या है, अब क्या करना है आपने, जैसे कि मैंने बताया था जी जो स्केल है, पहले सी स्केल की बात करते हैं। सी मेजर पूरा स्केल बजाइए आप यूजिंग this formula. तो जी मेजर जब मैं सी मेजर जब मैं बजाऊंगा, so that will be C D E F G A B C. तो आप देखिए ये सी मेजर स्केल बजाते हुए रास्ते में कहीं भी मुझे ब्लैक नोट के साथ कहीं भी कोई एनकाउंटर नहीं हुआ। तो इसका मतलब क्या है, जो आपका सी स्केल है अगर आप उसको सी स्केल हारमोनिका पे बजाएंगे सी स्केल को, तो आपको कहीं पे भी स्लाइडर प्रेस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। और अगर आप पियानो पे बजा रहे हैं तो आपको सिर्फ और सिर्फ वाइट कीज़ ही बजानी पड़ेंगी सी मेजर स्केल के लिए।
अब आते हैं जी स्केल के ऊपर। जी को आपने सा मान लेना है, सा, अब यही फॉर्मूला मैं लगाऊंगा, जी मेजर स्केल मैं प्ले कर रहा हूँ। सा रे गा मा पा धा नी, क्योंकि ये होल स्टेप आना चाहिए सा से पहले, तो इस होल स्टेप के लिए मुझे यहाँ से नी और सा, फिर दोबारा से जी आ जाएगा सा। तो ये एक ब्लैक नोट मुझे एनकाउंटर हुआ रास्ते में। ये ब्लैक नोट क्या है? एफ शार्प। तो यहाँ पे मैंने जी के साथ एफ शार्प ब्रैकेट में लिख दिया। इसका सिंपल मीनिंग ये है कि अगर आप पियानो के ऊपर जी मेजर स्केल बजाना चाहेंगे तो आपको एक ब्लैक नोट मिलेगा, that will be F sharp. Harmonica players के लिए अगर आप सी स्केल हारमोनिका पे जी मेजर बजाना चाहेंगे, जी नोट से सरगम बजाना चाहेंगे सारे गामा, तो आपको एफ शार्प जो नोट है ये स्लाइडर की मदद से बजाना पड़ेगा। तो इसका मतलब ये है कि जी मेजर स्केल बजाते समय आपको एक जगह पे स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा और वो जगह है F sharp. So this is a ready reckoner for you. आपको सिंपली अगर ये डायग्राम याद है या आपके सामने है तो आप चुटकी में कोई भी मेजर स्केल बजा सकते हैं, क्योंकि आपको पता है कि उसमें कौन-कौन सी जगह पे स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा। अब मैं आ जाता हूँ डी के ऊपर। डी से स्टार्ट करते हैं, यही वाला फॉर्मूला चलेगा डी मेजर के लिए। सा रे गा, होल होल, तो सेकंड होल। सो सा रे गा एफ शार्प, मा पा धा नी सा। तो दूसरा जो ब्लैक नोट है वो सी शार्प है। तो F sharp and C sharp, सा रे गा मा पा धा नी सा, ये दो notes जो हैं ब्लैक notes हैं। या अगर मैं सी स्केल हारमोनिका के ऊपर डी मेजर बजाना चाहूँ तो ये दो जगह पे मुझे स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा और वो है एफ शार्प और सी शार्प। तो बहुत ही आसान चीज़ है ये, बस आपको पता है कि ये दो notes पे जब मैं पहुंचूंगा तो मैंने स्लाइडर प्रेस कर देना है। जैसे ही मैं एफ पे पहुंचूंगा, डी ई एफ पे पहुंचूंगा तो वहाँ पे मैंने स्लाइडर प्रेस करके बजाना है उसको। उसी तरह से जब मैं सी पे पहुंचूंगा डी स्केल बजाते हुए, डी से स्टार्ट करते हुए, तो मुझे सी पे भी स्लाइडर प्रेस करना है। अभी हम बात करते हैं ए स्केल की। तो ए स्केल पे आ गए हम, सा रे गा, ये पहला ब्लैक नोट, मा पा धा, ये दूसरा ब्लैक नोट, नी, ये तीसरा ब्लैक नोट, सा। तो ये दो एफ शार्प, जी शार्प और C sharp, F sharp, G sharp और सी शार्प। तो एक और नोट इसमें ऐड हो गया, तीन जगह आपको स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा।
तो यही पैटर्न जो है again this is given by nature. तो ये एक पैटर्न देखिए आप, पहले एफ शार्प नोट था, फिर उसके अंदर सी शार्प ऐड हो गया, एफ के बाद यहाँ कौन सा नोट है, सी। आप इसको याद करने की भी आपको ज़रूरत नहीं है, ये भी आपको यहीं से मिलेगा। एफ के बाद सी ऐड हो गया, ए में एफ सी और जी, एफ सी और सी के बाद क्या आता है, जी। अब इसमें देखिए जो प्रीवियस notes हैं वो तो रहेंगे, एफ रहेगा इसमें, इसमें सी ऐड हो गया तो नेक्स्ट वाले में एफ और सी रहेंगे, जी ऐड हो गया, नेक्स्ट वाले में एफ सी और जी रहेंगे, डी ऐड हो गया, चार शार्प्स आ गई, इसमें पाँच शार्प आ जाएँगी। Obviously F G C D और डी के बाद क्या है, ए। तो पांचवा जो शार्प है इसमें मैंने क्योंकि स्पेस की कमी की वजह से नहीं लिखा, तो इन चार के अलावा पांचवा ए शार्प भी ऐड हो जाएगा इसमें। तो बहुत ही सिंपल चीज़ है, सिंपल मैथमेटिक्स है, समझने की बात है। अच्छा, एक और चीज़, अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज जाऊं then this is known as circle of fifths. अगर मैं सॉरी सॉरी अगर मैं क्लॉकवाइज जाऊं then this is known as circle of fifth. और अगर मैं एंटी क्लॉकवाइज जाना स्टार्ट कर दूं then this is known as circle of fourth. अब देखिए सी के बाद F, C D E F, मा, फोर्थ। एफ से स्टार्ट करूं सा रे गा मा, तो भी आप देखिए B flat, this note is A sharp और बी फ्लैट, तो मैंने बी फ्लैट लिख दिया। बी फ्लैट से भी ऐसे ही आप बजाएंगे तो आपके पास आ जाएगा ई फ्लैट, सा रे गा मा, ई फ्लैट। तो इधर से आप अगर कंस्ट्रक्ट करेंगे तो ये आपका सर्कल ऑफ फोर्थ बन जाएगा। अब यहाँ पे देखिए जो एफ नोट है, जो एफ स्केल है, अगर मैं एफ से सारे गामा बजाना स्टार्ट करूं, एफ जी ए, सा रे गा मा, तो ये मेरा एक नोट जो है माँ पे एनकाउंटर होगा। So this is also known as A sharp और बी फ्लैट। बट क्योंकि हम इसको फ्लैट की टर्म में लिख रहे हैं then you should write it as B flat. या फिर इसको हम ए शार्प क्यों नहीं लिख रहे, बी फ्लैट क्यों लिख रहे हैं, इसका एक बहुत सिंपल टेक्निकल रीज़न है। तो वो मैं अपने नेक्स्ट वीडियो में आपको ज़रूर एक बार ये चीज़ कंफर्म करूँगा, कंफर्म ये चीज़ डिस्कस करूँगा कि हम कहाँ पे हमने ए शार्प लिखना है, कहाँ पे हमने बी फ्लैट लिखना है। हालांकि नोट तो सेम ही है, बट किसी स्केल में उसको हम ए शार्प लिख देंगे, किसी स्केल में हम उसको बी फ्लैट लिख देंगे। तो वो कौन से सर्कमस्टांसेस हैं जिसमें हमने ए शार्प लिखना है या बी फ्लैट लिखना है। बाकी सभी notes पे भी ये एप्लीकेबल है। सी शार्प कब लिखना है, डी फ्लैट कब लिखना है, ये मैं आपके साथ डिस्कस करूंगा। So for the time being आप इतना याद रख लीजिए कि ये लेफ्ट वाला जो पार्ट है सर्कल का, या फोर्थ वाला पार्ट है जो circle of fourth, this is circle of fifth, तो वहाँ पे हमने फ्लैट्स लिखने हैं। एफ के स्केल में अगर आप बजाएंगे तो एक जगह पे आपको स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा, that will be your B flat और ए शार्प। तो बी फ्लैट लिख दिया।
एफ़ के बाद बी फ्लैट। बी फ्लैट पे जब आप बजाएँगे, अब बी फ्लैट से आप स्टार्ट कर देंगे, ये बी फ्लैट है, सा रे गा मा, तो यहाँ पे आपके दो जगह पे आपको स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा। बी फ्लैट तो पहले था ही, बी के बाद कौन सा नोट है, ई फ्लैट, तो वो वाला एक नोट उसके साथ जुड़ जाएगा। इसी तरह ई फ्लैट स्केल में अगर हम बजाना स्टार्ट कर दें सारे गामा, तो आपके पास तीन ब्लैक आ जाएँगे, ई फ्लैट, उसके बाद आपका ए फ्लैट, उसके बाद आपका बी फ्लैट। तो ये आपके नोट्स जो हैं ये जुड़ जाएँगे, सा रे गा मा पा, तो यहाँ पे तीन आ गए, तो ए फ्लैट इसके अंदर जुड़ गया। इसी तरह ए फ्लैट पे जब बजाएँगे तो डी फ्लैट एक और जुड़ जाएगा। तो यही चीज़ अब एप्लीकेबल होगी आपके लेफ्ट साइड के ऊपर भी। एफ स्केल बजाना चाहते हैं आप सी स्केल हारमोनिका पे, एक जगह पे स्लाइडर प्रेस होगा। बी फ्लैट आप स्केल बजाना चाहते हैं सी स्केल हारमोनिका पे, दो जगह स्लाइडर प्रेस होगा, तीन जगह होगा, चार जगह होगा, एंड लाइक that. तो सिंपली आप इस Circle of Fifths को समझ के, याद करके आप इतना देख सकते हैं कि सी स्केल हारमोनिका पे किसी और नोट का, देखिए मैंने बारह के बारह नोट लिख दिए हैं यहाँ पे, तो किसी भी नोट से अगर आपने मेजर स्केल या सरगम बजानी है या बिलावल थाट जो मैंने लास्ट टाइम बताया था उसके notes अगर आपने बजाने हैं सारे गामा पाधा नीसा, तो आपको कितनी बार स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा और कहाँ पे स्लाइडर प्रेस करना पड़ेगा, तो वो पूरी इन्फॉर्मेशन आपके सी स्केल हारमोनिका की इस एक, एक इस छोटे से सर्कल में वो पूरी इन्फॉर्मेशन, पूरी कोडिंग जो है यहाँ पे छुपी हुई है। तो उम्मीद करता हूँ कि आपको समझ में आ गया होगा। मैंने अपनी तरफ से पूरी कोशिश की कि बिल्कुल सिंपल भाषा में आपको समझा दूँ इस चीज़ को, और अब आप इसको अप्लाई करके ज़रूर देखिए तो आपको बजाने में आसानी होगी, आपको बहुत सारी चीज़ें समझ में आएंगी। तो उम्मीद करता हूँ ये मेरा वीडियो आप सभी के लिए हेल्पफुल रहा होगा। अगर फिर भी आपके दिमाग में इसके रिगार्डिंग कोई क्वेरी है, then you are most welcome to ask me that. मैंने ईमेल आईडी अपना डिस्क्रिप्शन बॉक्स में लिखा है, तो वहाँ पे आप मेल करके मुझसे कोई भी क्वेरी पूछ सकते हैं। तो एक बार फिर से आप सभी का मैं धन्यवाद करता हूँ इस वीडियो को देखने के लिए, और जल्दी ही आप सभी के रूबरू होऊंगा अगला वीडियो लेके। तो तब तक के लिए आप मुझे आज्ञा दीजिए। आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद and thank you for now.